हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे क्लास फोर्थ E.V.S का चैप्टर सेवन From the Window. तो देखिए जो चैप्टर सिक्स था ना ओमाना's जर्नी, तो उसका ही पूरा एक्सटेंशन है, उसका ही आगे हम ये बता रहे हैं। तो सेवनटीन मई को क्या होता है, it is morning now, Omana लिखती है। Last night I went to sleep early, it was too dark to see anything outside. तो वो कहती है कि मतलब मैं जल्दी सो गई थी पिछली रात को, अब क्योंकि सुबह हो गई और मैं रात को इसलिए जल्दी सो गई थी क्योंकि इतना ज़्यादा डार्क था, इतना अंधेरा था, मुझे बाहर कुछ दिख ही नहीं रहा था। फिर जब ट्रेन स्टॉप हुई, रुकी सुबह जल्दी, तब मैं उठ गई और जब वहाँ पर रुकी थी तो वो मतगांव था, वो जो जगह जहाँ पर रुकी थी ट्रेन वो मतगांव था। वहाँ पर ऐसा ही लिखा हुआ था प्लेटफॉर्म पर। अप्पा ने कहा कि अब हम जो है गोवा स्टेट के थ्रू निकलेंगे और हम लोग स्टेशन पर उतरे, हमने गर्म चाय पी और हमने अपनी वाटर बॉटल्स में जो है पानी भर लिया। ट्रेन फिर से स्टार्ट हो गई और मैं मतलब मुझे काफ़ी डिफ़िकल्ट लग रहा है इस सीन को डिस्क्राइब करना, इस सीन को बताना जो मैं बाहर देख रही हूँ। बाहर जो है बहुत ही सुंदर सा मतलब है, खेत जो है काफ़ी ज़्यादा सुंदर है, हरी मतलब हरियाली है बिल्कुल हर तरफ, रेड कलर की सॉइल है, ग्रीन कलर की क्रॉप है, हर तरफ जो है हिल्स हैं, पहाड़ हैं और हर तरफ जो है ट्रीज़ हैं। कभी कहीं कहीं पर हमें छोटे छोटे से पॉन्ड्स, तालाब भी दिखते हैं काफ़ी दूरी पर। वहाँ पर जो है तालाब के पीछे हिल्स हैं और काफ़ी सारा पानी है। और I can make out if it is a river और अ सी, और मतलब इतना सारा पानी है, मुझे समझ नहीं आ रहा है कि ये कोई नदी है या फिर कोई समुद्र है। एयर जो है, हवा काफ़ी ज़्यादा ठंडी है, ऐस जैसी अला वहाँ पे अहमदाबाद में गर्म हवा होती है, इस तरीके की हवा नहीं है, यहाँ पे काफ़ी ठंडी हवा है। ट्रेन ने पास की लेवल क्रॉसिंग और पीपल वहाँ पर जब लेवल क्रॉसिंग होता है, जो क्रॉसिंग जाती है ना, उसके दोनों तरफ जो है लोग वेट कर रहे थे और बसेस जो है वहाँ पर खड़ी हुई थी, पूरी भरी हुई, जिसमें लोग थे, कार्स थे, ट्रक्स थे वहाँ पे, auto rickshaw, cycle, motorcycle, scooters और इवन तांगा, बुलक कार्ट भी थे जिसमें लोग और सामान था। With people and goods in them. देखिए पीपल तो लोग हो गए और गुड्स होता है जो कि सामान होता है, उसको इंग्लिश में हम गुड्स कहते हैं। कुछ पीपल जो हैं, जो लोग थे वहाँ पे लेवल क्रॉसिंग के साइड में, उसमें कुछ लोगों ने तो अपनी गाड़ियों के इंजन्स बंद ही नहीं किए थे। जैसे सपोज करिए वो कार में बैठे तो उनकी कार चली की चली ही हुई थी लेवल क्रॉसिंग पे इतनी देर तक वेट करते हुए भी। वहाँ पर बहुत ज़्यादा इसलिए क्या था, स्मोक थी, बहुत ज़्यादा धुआं था हर तरफ और बहुत ज़्यादा नॉइज़, आवाज़ें थी बहुत ज़्यादा। मैंने काफ़ी सारे लोगों को देखा कि वो जो है लेवल क्रॉसिंग का जो बार होता है ना, ये देखिए ये जो बार होता है ये बंद कर देता है कि कोई निकले ना। कुछ लोग तो इसके नीचे से भी क्रॉस करके निकल रहे थे। तो ये कितनी ज़्यादा डेंजरस चीज़ है।
At times our train crosses another train. अब कई बार क्या होता था कि हमारी जो ट्रेन होती थी वो किसी दूसरी ट्रेन को क्रॉस कर रही होती थी। और Unni and I try to count the carriages in one such train. और उन्नी ने और मैंने, वो जो बच्ची थी साइड में, वो कही थी ना कि दो बच्चे हैं आ, सामने ही हमारे बैठे हुए, उनमें से उन्नी है, तो उन्नी ने और मैंने ट्राई किया जो कैरेजेस होते हैं, कैरेजेस का मतलब होता है जो ट्रेन के डब्बे होते हैं। उन्नी और मैंने ट्रेन के डब्बों को काउंट करने की कोशिश की की मगर हम दोनों मतलब इतनी ज़्यादा ट्रेन जो है वो फास्ट जा रही थी कि हम लोग जो है बार बार कंफ्यूज हुए जा रहे थे। अब आज सेवनटीन मई का आगे लेटर वाला पार्ट आता है। अब फिर वो बताती है कि लेटर मैं जो है विंडो के पास में बैठी हुई थी अपनी आंखें बंद करके। सडनली क्या हुआ कि साउंड जो है ट्रेन की चेंज हो गई और वो खुड़खुड़ खुड़खुड़ सा करने लगी। तो मैंने अपनी आंखें खोली, तब मैंने देखा, और टाइम क्या हो रहा था इस टाइम, इस टाइम रात के साढ़े मतलब साढ़े आठ का टाइम हो चुका था। हाँ, तो फिर मैंने अपनी आईज़ जो हैं वो ओपन करी और guess what, our train was crossing a very big river on a very long bridge. तो हमारी ट्रेन जो है वो बहुत ही लंबी सी रिवर को क्रॉस कर रही थी। ये देखिए नीचे रिवर है और ऊपर क्या है ब्रिज, तो ट्रेन यहाँ पर से क्रॉस कर रही है। तो यहाँ पर से जब ट्रेन क्रॉस करती है तो काफ़ी ज़्यादा तेज़ आवाज़ आती है। तो वही कहती खुड़ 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 सी आवाज़ आ रही थी जब हमारी ट्रेन जो है एक बड़े से ब्रिज को क्रॉस कर रही थी जो कि एक रिवर के ऊपर था। और जो साउंड थी जब ब्रिज से रिवर क्रॉस हो रही थी वो साउंड काफ़ी ज़्यादा अलग थी। जो व्हील थे वो रेटल कर रहे थे जब घूम रहे थे ना उस पर, तो काफ़ी सी खड़खड़ खड़खड़ सी आवाज़ आ रही थी क्योंकि वो ग्राउंड पर नहीं था ना, वो मतलब लोहे के ब्रिज पर था और नीचे क्या था, पानी था, इसलिए काफ़ी तेज़ आवाज़ आ रही थी। Only tracks and water down below, सिर्फ ट्रैक्स थे रेलवे के और उसके नीचे क्या था, पानी था। और एट फर्स्ट जब मैंने देखा, मैंने नीचे की तरफ देखा तो I feel मतलब मुझे बहुत ही अजीब सा लगा और स्कैरी सा, मतलब मेरे को थोड़ा सा डर सा लगा। रिवर जो थी उसमें बहुत सारा पानी था और उसमें मैंने कुछ बोट्स भी देखी और मैंने कुछ फिशरमैन्स देखे, मतलब बैंक्स पे। बैंक होता है देखिए रिवर का किनारा, तो वो कहते हैं कि मैंने रिवर के किनारे पे, रिवर का जो बैंक होता है उस पे मैंने कुछ फिशरमैन मछुआरे भी देखे और मैंने उनकी तरफ वेव किया। वेव करने का मतलब होता है हेलो करना, इस टाइप से वो होता है वेव करना। तो मैंने उनकी तरफ वेव किया बट मुझे नहीं पता उन्होंने मुझे देखा या नहीं देखा। अलॉन्ग साइड द ब्रिज, मतलब ब्रिज के ही बिल्कुल साइड में एक दूसरा भी ब्रिज था जिस पर मतलब बसेज और कार्स जा रही थी। देखिए ये वाला ब्रिज, ये वाला तो ट्रेन वाला ब्रिज हो गया और ये वाला हो गया कार बसेस वगैरह। तो दूसरा ब्रिज था जिसमें कार और बसेस वगैरह जा रही थी और वो अलग तरीके से बना हुआ था। फिर I think going over our bridge was more adventurous. तो वो कहती है कि मतलब हमारे वाला जो ब्रिज था ट्रेन वाला, उसमें जाना ज़्यादा एडवेंचरस था, वो तो तूफ़ानी टाइप उस टाइप का था। अब इसमें आगे की जर्नी का है।
सेवनटीन में जो है अब साढ़े ग्यारह वाला टाइम जो है वो हो गया है। The last few hours had been so exciting. After breakfast I climb down on the upper berth to read my comics. तो फिर लास्ट के जो घंटे थे वो काफ़ी ज़्यादा एक्साइटिंग थे और मतलब खाना खाने के बाद मैं जो है ऊपर चली गई। It was bright and sunny outside. Oh sorry, ये जो है इसमें घड़ी में तो साढ़े ग्यारह का टाइम हो रहा है, मगर अच्छा हाँ दिन के साढ़े ग्यारह, सॉरी मैंने पहले रात के साढ़े ग्यारह बोल दिया था ना, दिन के साढ़े ग्यारह होंगे। हाँ तो ब्रेकफास्ट करने के बाद वो कहते हैं कि मैं ऊपर अपर वाली बर्थ पे, तीन बर्थ होती है ना, तो अपर वाली बर्थ पे चली गई, अपनी कॉमिक को पढ़ने लगी और काफ़ी ज़्यादा ब्राइट और सनी था आउटसाइड, काफ़ी मतलब धूप निकल रही थी। और सडनली एवरीथिंग, बाहर धूप थी बट एकदम से क्या हुआ, सब कुछ डार्क हो गया, मतलब सब कुछ अंधेरे जैसा हो गया और ऐसा लगा जैसे कि मतलब थोड़ी सी ठंड सी लगने लगी हमें अंदर और मेरे को थोड़ा सा डरने डर लगने लगा। फिर क्या हुआ, ट्रेन में फिर लाइट आ गई, बट आउटसाइड क्या हुआ, डार्क था। फिर ट्रेन में मतलब लाइट जला दी गई होंगी, मगर बाहर की तरफ क्या था, बाहर की तरफ तो डार्क था। फिर किसी ने कहा कि हम एक टनल को एंटर कर गए हैं और this going right through the mountain, the tunnel seem to go on and on. अब देखिए टनल होता है जैसे कि बहुत ज़्यादा माउंटेन्स वगैरह होती है ना, तो माउंटेन्स को तो पहाड़ों को काट करके ना टनल्स बनाई जाती हैं। तो उन टनल्स में से जब हम निकलते हैं, जैसे कि सपोज़ करिए ये पहाड़ है पूरा का पूरा, इसके बीच में से ना सुरंग सी बनाई जाती है, तो उनको हम टनल्स बोलते हैं। ये देखिए, ये आपको एग्जांपल दिया हुआ है ना, ये पहाड़ है, पहाड़ के अंदर से टनल बना रखी है पहाड़ों को खोद के, और उसके अंदर से ट्रेन जा रही है, तो उसके आसपास तो अंधेरा रहता है फिर, तो इसलिए माना बोलती है कि बिल्कुल आसपास अंधेरा था और फिर अब थोड़ा सा मौसम तो ठंड सी भी लग गई थी, क्योंकि धूप आती है, धूप से गर्मी होती है। अब जब अगर आप टनल से जाएंगे तो धूप नहीं होगी, तो हल्का सा ठंडा मौसम हो जाता है। फिर अम्मा जो है वो एक्सप्लेन करती हैं कि टनल कैसे बनती है, जैसे मैंने आपको बता दिया पूरा। Since then we have passed through four smaller tunnels. फिर वो पहले टनल से गई थी तब वो माना ने लिखा था, उसके बाद वो कहती है कि वो चार और इसी तरीके की टनल से मतलब निकले थे, मगर वो थोड़ी छोटी थी। फिर वो कहती है कि मैं बहुत ज़्यादा इंजॉय कर रही हूँ अपनी जर्नी को जो जा रही है टनल्स के थ्रू हो करके। अब जो है आफ्टरनून हो गया है, ट्वेल्व फिफ्टीन का टाइम हो गया है, आफ्टरनून दोपहर हो गई है। लंच में हम लोगों ने इडली वड़ा खाया जो हम लोगों ने उडुपी स्टेशन से ख़रीदा था, और हम लोगों ने कुछ बनानास भी ख़रीदे, वो काफ़ी छोटे और काफ़ी टेस्टी थे। और बाहर का सीन जो है वो काफ़ी ज़्यादा चेंज हो चुका था। अब हम लोग जो है हर तरफ हमें कोकोनट के ट्रीज़ मतलब नारियल के पेड़ दिख रहे थे, ग्रीन फील्ड्स थे, मतलब हरे हरे जो खेत हैं वही थे हर तरफ। अम्मा ने कहा कि ये जो है हरे खेत ये पेडी फील्ड्स है, पेडी फील्ड आप कह सकते हैं कि जो है चावल के खेत हैं।
हाउस और विलेजेस मतलब घर, गांव सब काफ़ी ज़्यादा अलग लग रहे थे। जो लोगों के कपड़े थे वो भी काफ़ी ज़्यादा अलग थे एज़ कंपेयर टू अहमदाबाद। मतलब जैसे अहमदाबाद में लोग कपड़े पहनते हैं उससे काफ़ी ज़्यादा अलग कपड़े भी लोगों ने पहने हुए थे। मोस्ट पीपल जो हैं, ज़्यादातर लोगों ने वाइट क्रीम कलर की धोती और साड़ी पहन रखी थी। मैनी पीपल जो हैं वो हमारे साथ जो अहमदाबाद से बैठे हुए थे वो गॉट ऑफ, मतलब have got off, got off का मतलब है ट्रेन से वो लोग उतर चुके थे। People have also got on the train from different station. अब जो हम लोग अहमदाबाद से बैठे थे हमारे साथ वो उतर गए थे और काफ़ी अलग अलग स्टेशन से लोग जो है ट्रेन में हमारे साथ फिर चढ़े भी थे। सुनील की फैमिली जो है, सुनील और अन्नी जो थी ना बच्ची, उनकी फैमिली गॉट ऑफ हो गई, मतलब उतर गई कोझिकोडे में। कोझिकोडे जो है केरला का रीजन है, which comes at around six o'clock. तो शाम के छः बजे जो है कोझिकोडे आया और वहाँ से जो है सुनील की फैमिली भी उतर गई। हम लोगों ने अपना एड्रेस एक्सचेंज किया और हमने आने यही सुनील और अन्नी ने जो है उमाना से और इन लोगों ने प्लान बनाया कि अहमदाबाद में हम लोग मिलेंगे। फिर वो कहती है कि you will also like Sunil and Ann, तो तुम्हें भी अच्छी लगेंगी सुनील और अन। फिर अब आगे इसमें है सेवनटीन मई का ही अब हो गया है, अब रात के साढ़े नौ बजे, पहले वो दिन वाला टाइम था। अब क्या है, रात हो चुकी है। हम लोगों ने भी अपना जो है पैक करना स्टार्ट कर दिया है, सारा सामान जो फैला हुआ था। अब ट्रेन जो है कोट्टयम, जिन्हें जहाँ पर हमें पहुँचना था, वो अबाउट तीन घंटे में जो है ट्रेन कोट्टयम पहुँच जाएगी। That is where we have to get off, मतलब कोट्टयम पहुँच जाएगी, वहीं पर हमें उतरना है। Tonight we will go to Valiyamma's house. आज रात हम वलियम्मा के घर जाएंगे। टुमारो मतलब आने वाला कल, जो कल है, हम लोग बस लेंगे और वी विल बस लेंगे, बस में बैठेंगे जो हमें अम्मू अम्मा के विलेज में पहुंचा देगा। और अब हम लोग ना काफ़ी ज़्यादा थक गए हैं। We are all quite tired, quite tired मतलब टायर्ड का मतलब होता है थक जाना। अब हम लोग काफ़ी थक गए हैं। आफ्टर ऑल इतनी लंबी हमारी जर्नी थी। जर्नी मतलब होता है यात्रा, जो सफ़र करके आते हैं। हम लोग दो दिन के सफ़र में हैं, इतनी लंबी जर्नी के बाद मतलब हम थकान भी हो गई है, मगर हमें काफ़ी ज़्यादा मज़ा भी आया। और अब ना जो है मैं अपनी डायरी अलग रख रही हूँ। I will write again after we reach Ammu Amma's house. और फिर मैं अब लिखूँगी जब हम लोग अम्मू अम्मा के घर जो है वो पहुँच जाएंगे। तो ये हमारा इस वाला चैप्टर भी हमारा कंप्लीट हो गया है। Thank you.